नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का नंबर 1 और सबसे भरोसेमंद news channel India news Haryana और मैं हूं आपके साथ आयुष चित्रांश। बोर्ड परीक्षाओं में नकल का खेल कब बंद होगा, मुन्ना भाई अपनी हरकतों से कब बाज आएंगे और बोर्ड की तमाम कोशिशों के बावजूद ये सवाल अभी भी बरकरार है। दरअसल हरियाणा शिक्षा बोर्ड की ओर से नकल रहित परीक्षा के तमाम दावे किए जा रहे हैं। नकलचियों पर नजर रखने के लिए तमाम टीमों का गठन किया गया है, लेकिन टेक्निक और जुगाड़ का ऐसा गठजोड़ देखने को मिल रहा है कि आप भी हैरान रह जाएंगे। और तो और परीक्षा केंद्र पर तैनात स्टाफ की मिली भगत भी इसमें सामने आ रही है। रोहतक, नूंह, झज्जर इन तीन जिलों के एक एक केंद्र से पेपर आउट की खबर भी सामने आई है। इसमें हैरानी की बात तो यह है कि तीनों में केंद्र अधीक्षक और सुपरवाइजर की भूमिका संदिग्ध मिली है। अब आप ये समझिए कि अगर आप केंद्र सुपरवाइजर या अधीक्षक की भूमिका ही संदिग्ध हो और उसमें भी टेक्नोलॉजी और जुगाड़ का इस्तेमाल हो रहा हो तो फिर कैसे नकल पर रोक लगाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है। चूंकि लगातार आप देख रहे हैं कि नकल को रोकने के प्रयास सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं, नकल विहीन परीक्षा कैसे हो इसके लिए तमाम उपाय किए जा रहे हैं, लेकिन नकलची या फिर नकल कराने वाले जो लोग हैं वो इस तरह से और इस तकनीक का इस्तेमाल इस तरह से करते हैं कि उनको रोक पाना अभी फिलहाल एक बड़ी चुनौती प्रशासन के लिए बना हुआ है। केंद्र से ही पेपर आउट हो रहे हैं, लगातार कई जगहों की इस तरह की तस्वीरें सामने आई हैं और इसमें सुपरवाइजर या केंद्र अधीक्षक इन सब की संलिप्तता का मिलना इस बात को लेकर के सवाल खड़े करता है कि आखिर नकल विहीन परीक्षा कैसे होगी, क्योंकि बच्चों के भविष्य के साथ ये सीधे तौर पर जुड़ा हुआ सवाल है। बच्चों का भविष्य तभी सुरक्षित हो सकता है जब पूर्णतया नकल विहीन परीक्षा हो, यानी कि जो परीक्षार्थी हैं, जो छात्र हैं, उनको उनकी प्रतिभा के आधार पर उनका मूल्यांकन किया जा सके। लेकिन नकल आप देखिए किस तरह से और कितने हाईटेक तरीके से हो रही हैं, ये बहुत एक आप कह सकते हैं कि चुनौतीपूर्ण विषय है और इस पर कैसे निपटेगी सरकार ये उतना ही महत्वपूर्ण है। तो आइए अब आपको ग्राफिक के जरिए भी जरा समझाते हैं कि नकल को रोकने के लिए क्या कुछ इंतजाम शिक्षा विभाग की तरफ से किए गए हैं, ये आपको पहले समझना जरूरी है। अब तक नकल के ऊपर अगर आप देखेंगे तो 1600 केस दर्ज हुए हैं, यानी कि नकल का जो खेल है उस पर नकेल कसने की कोशिश है और इसमें 12 लोग और करीब 40 शिक्षक ऐसे हैं जिनको रिलीव कर दिया गया है, यानी कि नकल में इनकी संलिप्तता थी। 10वीं सेंटर की जो परीक्षा है 12वीं की और 10वीं सेंटर की, उसको रद्द किया गया है। कई परीक्षा केंद्र इसमें शिफ्ट किए गए हैं। तो नकल का जो खेल है वो लगातार आप देख रहे हैं कि चल रहा है। कोशिश हालांकि जरूर बोर्ड की तरफ से की जा रही है कि इस पर किसी तरह से अंकुश लगाया जाए, उस पर कार्रवाई भी हो रही है, लेकिन बार बार अगर इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति हो रही हो तो फिर आप ये समझिए कि किस तरह से इस पर जो अंकुश लगाना है वो एक बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है। कहां कहां पेपर आउट हुए हैं इसको भी आप समझ लें। रोहतक के चिड़ी में पेपर आउट हुआ, उसकी कुछ तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई थी। क्लर्क रूम में पेपर मिला, हाईटेक तरीकों का इस्तेमाल होता है और न जाने किस किस तरह से और कितनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है इन सबको करने के लिए।
आंसर शीट का मिलना, ये भी अपने आप में सवाल खड़े करता है। प्रिंसिपल समेत 4 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज होता है। फिरोजपुर में नूह के यहाँ पर भी पेपर आउट हुआ, इसमें केंद्र अधीक्षक की भूमिका सामने आई। ये और अहम है क्योंकि केंद्र अधीक्षक ने स्कूल प्राचार्य को मोबाइल से ये जो पेपर है वो भेजा है। अब झज्जर आ जाइए, झज्जर के भादानी में भी पेपर आउट होता है। तो ये वो जिले हैं जहां पर आप देख रहे हैं कि किस तरह से पेपर आउट हुए। खिड़की से पेपर की फोटो लेते हुए एक युवक को पकड़ा गया। पुलिस ने परीक्षार्थी और सुपरवाइजर को मौके से ही दबोचा और अब इस पूरे मामले में संज्ञान लेकर आगे की कार्रवाई की जा रही है। तो लगातार पेपर आप देख रहे हैं कि आउट हो रहे हैं, कहीं क्लर्क रूम में तो कहीं खिड़की से मोबाइल से उसका आप देख रहे हैं कि फोटो लिया जा रहा है और लगातार इस तरह की जो घटनाएं हैं वो सामने आ रही हैं। और इसलिए सवाल बहुत सारे महत्वपूर्ण इसके साथ जुड़ते हैं कि नकल विहीन जो परीक्षाएं हैं आखिर कैसे सुनिश्चित हो पाएंगी। और आज की Badi Bahas का सवाल है, उस पर नजर डालेंगे और उसके बाद आज की चर्चा की शुरुआत करेंगे। सवाल आज की Badi Bahas का पहला और सबसे अहम यही है कि बोर्ड परीक्षा में नकल का खेल कब बंद होगा, ये पूरा हरियाणा जानना चाहता है। सवाल यह भी है कि केंद्र से ही पेपर आउट तो फिर आखिर नकल कैसे रुकेगी, क्योंकि हमने आपको जो भी तस्वीरें या जो जानकारी दी उसमें आपने देखा कि ये कैसे पेपर केंद्र से ही आउट हो रहे थे। नकल रोकने के लिए क्या अभी भी कड़े प्रावधान की और जरूरत है, क्योंकि तमाम तरह की बातें आप देख रहे हैं कि कही जाती हैं, नकल रोकने के लिए बहुत आप देख रहे हैं कि कवायद हो रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर नहीं रुक रही तो क्या और कड़े प्रावधान होने चाहिए। आज इस विषय पर चर्चा करते हैं। ये सभी सवाल आपने देखे और आज इन्हीं सवालों के साथ आज की चर्चा की शुरुआत करेंगे। कुछ बेहद खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, पहले उनका परिचय आपके साथ करवा देते हैं, उसके बाद चर्चा की शुरुआत करेंगे। सत्यव्रत शास्त्री जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। सत्यव्रत शास्त्री जी, बहुत स्वागत है आपका इस चर्चा में। महिमा सिंह जी हमको ज्वाइन कर रही हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस पार्टी के। महिमा जी, आपका भी बहुत स्वागत है इस चर्चा में। और वेद प्रकाश यादव जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वाइस चेयरमैन हैं हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के। वेद प्रकाश यादव जी, आपका भी स्वागत है। वेद प्रकाश यादव जी, चर्चा की शुरुआत मैं आपसे ही करूंगा, क्योंकि कुछ जगहों की जो तस्वीरें हम लोगों ने देखी या फिर जो नकल हम लोग देख रहे हैं कि हाईटेक तरीकों का इस्तेमाल, क्योंकि तमाम तरह की उसमें आप लोग कवायद करते हैं रोकने के लिए भी हम लोग देखते हैं बड़े इंतजाम हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी अगर पेपर कहीं आउट हो रहा हो या फिर कहीं आंसर शीट मिल रही हो या कहीं कोई खिड़की से किसी को नकल करा रहा हो या उस पेपर की तस्वीर खींच रहा हो, कैसे इस पर अंकुश लगाएंगे और किस तरह से इसको आप लोग रोक पाएंगे, एक बड़ा सवाल है। कैसे इसको देखा जाए? आपका पहला रिएक्शन मैं इस पर चाहूंगा वेद प्रकाश जी।
जी, सबसे पहले देखा गया कि हर सेंटर में ज़्यादातर मोबाइल का उपयोग किया गया है पेपर आउट करने के लिए। अब नूह के अंदर एक सेंटर पर हमने जाते ही सबसे पहले जैसे देखा कि सेंटर सुपरिटेंडेंट ही संदिग्ध लग रहा था, उसके हवाइयाँ उड़ रही थी उसके चेहरे से, पर तो हमने देखा, मैंने कहा इसका मोबाइल चेक करो, तो पाया गया कि सेंटर सुपरिटेंडेंट के मोबाइल में ही क्वेश्चन पेपर था। तो साथ में हमने उसके क्लर्क का भी चेक करवाया, क्लर्क ने पेपर की फोटो लेकर सुपरिटेंडेंट को भेजी, उन्हें आगे 3 को भेजी।
हम्म
तुरंत उसी वक्त हमने कार्रवाई करते हुए पुलिस को बुलाया, एसडीएम साहिबान पहुंच गए थे, एसएचओ साहब आ गए थे और डीओ साहब भी वहां पहुंच गए थे और हमने तुरंत उस सुपरिटेंडेंट और क्लर्क को गिरफ्तार करवा के वहां थाने भेज दिया। तो इस तरह की कार्रवाई चिड़ी में भी अगर आप देखें तो 4 गिरफ्तारियां हुई है, जहां अध्यक्ष महोदय डॉक्टर जगबीर सिंह जी और हम साथ थे, वहां पर भी हमने कार्रवाई की, प्रिंटर्स को पुलिस ने सीज किया और जो संलिप्त थे इसके अंदर सेंटर सुपरिटेंडेंट, चीफ सुपरिटेंडेंट, वहां का एक क्लर्क और प्योन, उन सबको पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
जी जी हम्म जी हम्म
तो इस तरह से कार्रवाई चल रही है। हम सेंटर भी रद्द कर रहे हैं, लेकिन देखा गया कि टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया।
हम्म
एक जगह हमने यहाँ पर
हम्म हम्म जी
कौन सा, हाँ, रोहतक में भी हमने पाया कि पास की जो फोटोस्टेट की मशीन थी उसके पास उसके पेपर, फोटोस्टेट मशीन वाले के पास मोबाइल में ही पेपर था, उसको भी हमने गिरफ्तार करवाया वहां पर।
जी
तो इस तरह से अब हमने सबको कह दिया कि किसी के पास भी मोबाइल अगर पाया गया तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, क्योंकि ज्यादातर टेक्नोलॉजी मोबाइल का ही उपयोग किया जा रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो इस तरह से बोर्ड स्तर पर बहुत सारे कम से जैसे आपने बताया 16
हम्म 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 लेकिन वेद प्रकाश जी देखिए, ये सबसे अहम यही है ना, क्योंकि आपने कहा कि मोबाइल तो आप लोगों ने पूरी तरह से बैन किया कि भाई मोबाइल तो मिलना ही नहीं चाहिए, लेकिन अगर मोबाइल मिल रहा है तो इसका मतलब जो सिक्योरिटी हो रही है उसमें कहीं लैक्स है, और ये कैसे हो जा रहा है, फिर सवाल तो ये खड़ा होगा वेद प्रकाश जी।
नहीं, जब हमने सभी से अंडरटेकिंग, अगर किसी के पास पाया जाए कि मोबाइल, तो आप ये समझिए कि फिर उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
हम्म हम्म
और इसी तरह से हम केसेस को या पेपर को लीक होने से बचा सकते हैं।
हम्म हम्म सत्यव्रत शास्त्री जी देखिए, इतनी कवायद हम लोग देख रहे हैं, वेद प्रकाश जी मैं आऊंगा आपके पास।
तो इस तरह की कार्रवाई हम निरंतर कर रहे हैं।
सत्यव्रत शास्त्री जी, आप इतनी कवायद हम लोग जब देख रहे हैं और वेद प्रकाश जी भी बता रहे हैं, उन्होंने तो तमाम सेंटर्स में जो कार्रवाई हुई उसको एक बार उन्होंने फिर से बताया कि कैसे उन्होंने इस कार्रवाई को अंजाम दिया, लेकिन बावजूद इसके क्योंकि इतनी कोशिश हो रही है, हम देख रहे हैं कि प्रशासनिक स्तर पर भी और शासन यानी कि आप लोगों के स्तर पर भी आप लोग निर्देशित लगातार कर रहे हैं, मुख्यमंत्री कह चुके हैं इस बात को, लेकिन रुक नहीं पा रही हैं।
जी।
और हाईटेक तरीकों का जिस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, इससे कैसे नकल विहीन परीक्षा हो पाए, ये बड़ा सवाल है पूरे हरियाणा प्रदेश के सामने। आपका एक रिएक्शन चाहूंगा मैं इस पे सत्यव्रत शास्त्री जी।
निश्चित रूप से ये एक बड़ी चुनौती है। जहां तक कानून व्यवस्था का विषय है, अभी कुछ और प्रावधान करने की मैं आवश्यकता समझता हूं इसके अंदर।
हम्म
दूसरा, ये एक सामाजिक बुराई का भी रूप धारण ले कर चुका है, क्योंकि जिस प्रकार से सुप्रिटेंडेंट, चीफ सुप्रिटेंडेंट और क्लर्क और जो पकड़े गए हैं वो जिम्मेवार है इस बात के कि नकल नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जब वही व्यक्ति इस प्रकार के कामों में संलिप्त पाए जाते हैं तो कहीं ना कहीं मानसिक उन लोगों की खराब है। और जब नकल रोकने की पहली गारंटी प्रश्न स्कूल देगा तो समझ में आएगा।
जी हम्म हम्म हम्म
अध्यापक हैं। हम समझते हैं कि प्रशासन की सब चीजों के बावजूद भी स्कूल स्टाफ, विशेषकर टीचर्स, जब तक मानसिकता को ये तैयार नहीं करेंगे कि हमें नकल नहीं करवानी, तो नकल नहीं रुक सकती।
जी। हम्म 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 हम्म
अपने राजस्थान है, होम एग्जाम की तरह बोर्ड एग्जाम होते हैं, लेकिन मैंने कई बार देखा है वहां कि गर्दन मोड़ने को वो नकल मानते हैं।
हम्म हम्म
आप सोच तो क्यों? क्योंकि वहां का जो स्टाफ है, जो स्कूल में है, वो इस मानसिकता तैयार कर चुका है कि हमें न नकल करवानी है और न बच्चों को नकल करने देनी है।
हम्म हम्म
वहां का पेरेंट्स भी इस बात सजग है कि हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो नकल के लिए नहीं पढ़ाते।
हम्म हम्म हम्म
विशेष रूप से हमारे यहाँ जो निजी स्कूलों की जो व्यवस्थाएं हैं और उनका जो एक दूसरे को क्रॉस करने की जो होड़ है, वो भी कहीं ना कहीं नकल को प्रभावी करने में सहायक रहती है।
हम्म
तो ये जो मानसिकता टीचर्स की और पेरेंट्स की जब दोनों की समाप्त होगी तो बच्चा तो इन्हीं के आश्रय का नकल का प्रयास करता है।
जी
जब दोनों जगह उसको निराशा मिलेगी तो निश्चित रूप से वो पढ़ाई की ओर बढ़ेगा।
जी जी जी
मेरा अपना 23 साल का अनुभव है।
जी
मैं जिन जिन विद्यालयों में रहा, जहां जहां मैंने परीक्षाओं का अवसर मिला, मुझे सख्त नकल के विरोधी अध्यापकों में मेरी गिनती होती थी।
जी हम्म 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 हम्म।
तो हमने देखा कि जब तक हम स्वयं इस बात के लिए तैयार नहीं होंगे कि हमें नकल नहीं करवानी, तो कानून से बचा जा सकता है, फ्लाइंग से बचा जा सकता है, लेकिन अंतरात्मा से नहीं बचा जा सकता।
तो शास्त्री जी, ये तो आपने बहुत अच्छी बात बताई। देखिए, प्रवक्ता होने के साथ साथ आपने बताया चूंकि आपकी गिनती खुद सत्यव्रत शास्त्री जी सख्त अध्यापकों में होती थी, तो अब सवाल मूल वही है सत्यव्रत शास्त्री जी, जिनके ऊपर जिम्मेदारी है, कहीं केंद्र अधीक्षक हमको दिख रहे हैं, कहीं पर्यवेक्षक हमको दिख रहे हैं, अगर उनकी संलिप्तता इसके अंदर पाई जा रही तो फिर इसको कैसे आप लोग मतलब इसको कैसे रोकेंगे?
तो हमें लगता है कि एक
क्योंकि अल्टीमेटली जिम्मेदारी उनके ऊपर है और जिनके ऊपर जिम्मेदारी है वही इस तरह की काम कर रहे हैं, तो फिर इसको हम कैसे देखें? क्या डर नहीं है उनके अंदर या शासन का प्रशासन का खौफ नहीं है? क्योंकि उनकी संलिप्तता तो दिख रही है, फिर कैसे रोका जाए इसको?
देखिए, मैं इस बारे में मानता हूं कि ये 2-3 दिन में जो कार्रवाई हुई है और टीचर्स को लेकर थाने तक पुलिस चली जाती है, अगली कार्रवाई तो बड़ी चीज है।
हम्म हम्म
मैं समझता हूं कि पुलिस सेंटर के अंदर पुलिस आना और गिरफ्तार करना, एक टीचर को गिरफ्तारी होगी तो हजारों टीचर ठीक होंगे। और मुझे लगता है कि कल परसों से यदि अभियान और चलेगा तो जब हर जिले में 2-4 इस प्रकार के शिकंजे कसेंगे तो अध्यापक से ज्यादा संजीदगी से व्यवहार करने वाला भी नहीं होता।
हम्म
लेकिन जब उसको लगता कि चल सकता है तो चलाता है, लेकिन जब उसको यह लग गया कि चलेगा नहीं और पकड़ा गया तो गिरफ्तारी होगी, गिरफ्तारी के बाद आपका चालान होगा, जेल होगी, तो सबसे ज्यादा प्रभावी यदि तो वो अध्यापक ही होगा।
जी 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 हम्म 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 हम्म
इसलिए वेद प्रकाश जी की टीम, माने जो हमारे जगवीर सिंह जी हैं उनकी टीम, जितनी शक्ति से और जितना, क्योंकि ये कोरोना का काल जो है बीच में, ये भी लगता है कि जैसे विद्यार्थियों को पढ़ाई से, पेरेंट्स को पढ़ाई से दूर रहना पड़ा और उनको एक लोभ है कि कहीं साल खराब ना हो जाए, वो साल खराब नहीं, वो बचाने के चक्कर में जीवन खराब कर रहे, ये नहीं महसूस होता उनका कि जिन बच्चों को हम नकल करवा के पास करवाना का प्रयास कर रहे हैं, चाहे वो पेरेंट्स के रूप में हो चाहे टीचर्स के रूप में, वो साल तो बचा लेंगे लेकिन जीवन नहीं बचेगा।
जी।
इसलिए मैं आपके चैनल्स के माध्यम से भी और बाकी मीडिया जगत के लोगों से भी, हम सब लोग ये संकल्प करें कि हमारे आसपास में इस जो सामाजिक बुराई का रूप धारण कर चुका और ये भारत के भविष्य के दीमक है, मैं कहता हूं जिस विद्यार्थी को ये लगेगा कि नकल हो रही है, आप 2 पेपर में नकल बंद कर दो, पहले 2 पेपर से।
नहीं नहीं, ठीक है। देखिए भाई, ये तो मॉरल वाली बात है, ठीक है, ये तो सबका मॉरल अच्छा होना चाहिए, इसमें तो मेरा कोई एतराज नहीं है, लेकिन जो प्रयास होने चाहिए स्तर पर या फिर उसको किस तरह से रोकना है, इस पर भी अगर और ज्यादा फोकस हो तो मुझे लगता है कि इसको नकल विहीन किया जा सकता है। इस बीच ओंकार जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं इंडियन नेशनल लोकदल की तरफ से। ओंकार जी, आपका बहुत स्वागत है। महिमा जी, मैं आपके पास आता हूं क्योंकि लगातार हम लोग देख रहे हैं और नकल को लेकर के बहुत सारी कवायद होती हैं। अभी भी हम लोग देख रहे हैं कि कई जगहों पर, कई सेंटर्स पर यह कार्रवाई की गई, लेकिन नकल विहीन जो परीक्षा होनी चाहिए वो कैसे होगी, ये सवाल है हरियाणा वासियों के सामने। आपका रिएक्शन चाह रहा हूं मैं।
आयुष जी देखिए, अभी बड़ी ही रोचक एक बात भाजपा के प्रवक्ता ने कही। हालांकि मैं जो सोचा था कि मैं जो कहूंगी उसका एक तरह से प्रारूप उन्होंने तय कर दिया जब उन्होंने कहा कि साल तो बचा लेंगे आप बच्चों का, लेकिन उनका जीवन कैसे बचेगा। इस बात का जवाब आज हमारी भाजपा सरकार को देने की जरूरत है, जिन्होंने एक तरह से जमीन तैयार की है। ये जिस तरह की कुरीतियां शिक्षा प्रणाली में हम बढ़ता हुआ चलन इनका देख रहे हैं, तो ये जीवन कैसे बचेगा जब हरियाणा बेरोजगारी के स्तर पर सर्वोच्च है, लगातार सर्वोच्च है, जहां नहीं होना चाहिए। ये देखने की बजाय नकल कैसे हो रही है, नकल क्यों हो रही है, ये पूरे पूरे स्कूलों के प्रशासन को क्यों आवश्यकता पड़ रही है कि वो इस तरह का अरेंजमेंट करें और इस तरह के प्रावधान जो कि बिल्कुल किसी भी स्कूल की छवि को किसी तरह का लाभ पहुंचाना तो बहुत ही दूर की बात है, बहुत ही बड़ी हानि पहुंचाते हैं। भाजपा सरकार पिछले वर्ष एक बहुत, जैसा कि उन्होंने कहा था, एक बहुत प्रभावशाली कानून भी लेकर आई थी इसको लेकर के। उस कानून का भी हम लोगों ने बहुत विरोध उस समय सभा के अंदर किया था। उस कानून की जो प्रैक्टिकलिटी थी उसका विरोध किया था कि इसमें जिस तरह के प्रावधान आप ला रहे हैं इन्हें आप सुचारू रूप से लागू। एक बहुत बड़ा सवाल ये खड़ा होता है आयुष जी, उस प्रदेश के अंदर जहां HPSC के जो अधिकारी अनिल नागर जी जब अरेस्ट हुए थे विजिलेंस के द्वारा, और जब वो सारा मामला सामने आया था दर्जनों पेपर लीक के बाद, और जब ये पता चला था कि 25 करोड़ के गोपनीयता के बजट के बावजूद सेक्रेटेरिएट के अंदर कैमरों की निगरानी से पेपर लीक हो रहे हैं, तो मुझे समझ नहीं आता कि भाजपा किस मुंह से आज ये बात करती है कि नकल विहीन प्रशासन होना चाहिए, नकल विहीन परीक्षा होनी चाहिए।
ये एम्बिशन हम सभी की है, ये हम सभी चाहते हैं कि नकल विहीन ही नहीं, भ्रष्टाचार रहित हमारा प्रशासन होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
नकल विहीन, देखिए प्रशासन का क्या फायदा होने जा रहा है, बच्चे यदि अच्छा स्कोर करेंगे तो स्कूल का रिजल्ट अच्छा बनेगा, डेफिनेटली ये एक बात है। लेकिन उदाहरण कौन सेट करता है? सरकार सभी के लिए एक मॉडल होती है, जैसा राजा वैसी प्रजा। जब खट्टर जी की निगरानी के तले से, कैमरे के तले से पेपर लीक होते हैं तो लाखों बच्चे जो लाखों रुपए, करोड़ों बच्चे जो लाखों रुपए खर्च करके एग्जाम्स देते हैं और फिर वो परीक्षाएं रद्द कर दी जाती हैं, उन्हें ये समझ में आता है कि पढ़ने का तो कोई फायदा है नहीं, क्योंकि अंत में तो सरकार की निगरानी के तरह से पेपर लीक हो जाने हैं। इसलिए कहीं ना कहीं मानसिकता पर दुष्प्रभाव पड़े हैं हमारे सरकार की वजह से। ये बिल्कुल गलत है, इस तरह की कुरीतियां बिल्कुल गलत हैं, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। लेकिन सरकार को भी ये समझना पड़ेगा कि सिर्फ कानून लाने से, सिर्फ बजट एलोकेट करने से, सिर्फ अपनी अच्छी छवि बाहर दिखाने से कार्य नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म
आपको जनता की रग रग को पकड़ना पड़ेगा, उनकी नब्ज पकड़नी पड़ेगी और ये देखना पड़ेगा।
तो महिमा जी, आपको क्या लगता है, मतलब ठीक है, देखिए आपने तो बता दिया, लेकिन अब ऐसी क्या चीज है जो आपको लग रहा है कि लैक हो रही है या जहां पर ये लोग अब काम नहीं कर पा रहे हैं या उस चीज को पकड़ नहीं पा रहे हैं, क्या करना चाहिए अल्टीमेटली, क्योंकि सरकार निर्देशित तो कर रही।
मैंने तो बिल्कुल स्पष्ट तौर पर अभी बोल दिया आयुष जी कि जब कैमरों के नीचे से सरकार के सेक्रेटेरिएट, जो प्रदेश का सबसे उच्च कार्यालय है, जब वहां से पेपर लीक हो सकते हैं तो फिर बच्चों को पता है कि जब मुख्यमंत्री की निगरानी में से ही हो रहा है, हैंड इन ग्लव है, यानी कि हाथ में हाथ मिलाकर के प्रशासन और इस तरह की कुरीतियां चल रही हैं, तो फिर बच्चों को वहां से मुझे लगता है प्रोत्साहन मिलता है।
हम्म हम्म
सरकार को चाहिए बच्चों के लिए इस तरह के उदाहरण पेश करे। सरकार को चाहिए कि कानून बनाने से पहले प्रशासकों के, स्कूलों के, बच्चों के जो स्टेक होल्डर्स हैं, कानून बनाने का जैसा तरीका होना चाहिए, उन सबसे विमर्श करें, उनसे संवाद करें, उनकी राय उसमें लें और फिर उस राय को लागू किया जाए, रोजगार बढ़ाएं।
हम्म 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 हम्म
ये सारी चीजों का असर पड़ता है आयुष जी, हम समझे या ना समझे।
हम्म हम्म हम्म
आज बच्चा बच्चा राजनीति का जो प्रभाव हमारे समाज पर पड़ता है उसको जानता है, और इस तरह की नकल के जो सामने आ रहे हैं इस पे देखिए, क्योंकि सीधी सी बात है कि जैसा राज है वैसा ही काज है। मैं वही बात बार बार दोहराऊंगी, क्योंकि ये एग्जाम्पल सरकार को सेट करना होगा, ये समझना होगा कि आप जो बजट ला रहे हैं, जो कानून ला रहे हैं, उसकी इम्प्लीमेंटेबिलिटी को भी देखना होगा।
हम्म
आप सिर्फ थ्योरी पे काम नहीं कर सकते, प्रैक्टिकल भी समझ कर करना।
हम्म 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 ठीक है। ओंकार जी, आपका रिएक्शन चाह रहा हूं मैं।
पीयूष जी, मैं बताना चाहूंगा, पेपर लीक और नकल ये दोनों कहीं ना कहीं एक साथ चल रहे हैं हरियाणा के अंदर।
हम्म
ये हरियाणा सरकार का फेलियर है।
मेरे भाई शास्त्री जी कह रहे थे कि किसी एक अध्यापक को पकड़कर दंडात्मक कार्रवाई करने से दूसरों पर प्रभाव पड़ेगा। इनकी मानसिकता देखो कैसी हो गई है। 2 दिन पहले, 3 दिन पहले मैं आपके चैनल पे बैठा था, यही शास्त्री जी बोल रहे थे प्राइवेट स्कूल वालों पे दंडात्मक कार्रवाई होनी चाहिए। इनका दिमाग जो है ना वो सेट करने वाला जनता ही करेगी। ये दंडात्मक कार्रवाई की बात करते हैं और दूसरी तरफ पर्यवेक्षक और अधीक्षक ये इनसे डर ही नहीं रहे। आप आयुष जी जरा सोच के देखिए कि अधिकारी इनसे क्यों नहीं डर रहे, क्या कारण हो सकता है अधिकारी इनसे नहीं डर रहे?
हम्म हम्म हम्म
कहीं ना कहीं कोई बड़ी मछली है, जो छोटी मछलियां सामने काम कर रही है उनके पीछे कहीं ना कहीं लिंक तो है। एक आम व्यक्ति जो अधिकारी है, आप हो, मैं हूं, पर्यवेक्षक है या अधीक्षक है, अगर हमारा कहीं लिंक नहीं होगा तो मतलब ही नहीं पैदा होता पेपर लीक हो जाए या नकल हो जाए।
हम्म हम्म
ये कहीं ना कहीं इनके गवर्नमेंट से ताल्लुकात हैं। ये पूरा नेक्सस है, नेक्सस पेपर लीक मामले का, नकल मामले का, और इनके मंत्रियों, संतरियों, विधायकों और इनके जितने भी उच्च अधिकारी हैं, इन सब का नेक्सस है आपस में।
हम्म
ऐसे नहीं किसी की हिम्मत हो सकती। क्या पावर है अधीक्षक की, क्या पावर है पर्यवेक्षक की कि उसके रहते हुए नकल हो जाए?
मुझे लगता है कि ओमकार जी का भी दिमाग सटक गया और इनको किस विषय में बात करनी चाहिए और क्या बोल रहे हैं इनको भी शायद समझ नहीं।
ऐसा दिमाग तो किसका सटका किसका नहीं सटका है तो जनता बताएगी आपको। लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनिए, मैंने आपके बीच में नहीं बोलेगा।
और महिमा सिंह जी से ऊंचा वो बोले और उनसे ऊपर वो
हम्म।
ऐसा एक पर्यवेक्षक और एक अधीक्षक अगर नकल करवा रहा है
बोले, इन दोनों की होड़ हो गई। लेकिन अरे अरे सुनिए,
नहीं, लेकिन ठीक
तो
आप सुनिए
है ओंकार
कहीं ना कहीं
ओमकार जी, आपको ये नहीं पता कि नकल कैसे होती है क्यों होती है।
जी, लेकिन ये तो आपको फिर बताना पड़ेगा ना कि भाई ये किसका आधार क्या है। भाई वो कोई आदमी अगर इसमें संलिप्त है
अरे सुनिए यार,
देखिए
और इतना बड़ा एलिगेशन अगर आप लगाएंगे ओंकार जी, तो उसका आधार आपको देना पड़ेगा ना कि केवल इस तरीके से थोड़ी ना होगा कि बिना इसके हो ही नहीं सकता है।
आयुष जी मैं वही बता रहा हूं। आयुष जी सुनिए, 25
कोई अगर ठान ले कि मुझे गलत करना है तो वो करेगा, उसमें संलिप्तता किसकी किसके साथ है, इसको आप कैसे जोड़ेंगे?
नहीं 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 आयुष जी, नहीं नहीं, सुनिए
ये बिना हड की जीभ है, जैसे भी मारी मर्जी घुमा दिया
एक सेकंड
सुनिए
इनको।
सत्यव्रत जी, मैं जवाब लेता हूं, एक सेकंड, एक सेकंड। हाँ ओंकार जी जवाब दीजिए।
आयुष जी, 25 करोड़ रुपए एक वर्ष का बजट है सिक्योरिटी के लिए पेपरों की, उसके बावजूद भी आज 28 से ज्यादा पेपर लीक हो चुके हैं। आप ये बताइए, बिना मंत्रियों के संलिप्तता से हो सकता है? आप क्या समझ रहे हैं कि एक पर्यवेक्षक और एक अधीक्षक, क्या वैल्यू है उसकी? कैसे नकल करवा देगा वो? कहीं ना कहीं कोई मंत्री संतरी, इनका कोई उच्च अधिकारी कहीं ना कहीं से उसके तार जुड़े हुए हैं।
हम्म
अब जब तक भाजपा सरकार रहेगी तब तक इन बातों का जवाब नहीं मिलने वाला। जिस दिन ये गद्दी से उतरेंगे, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, तार तार सामने आएगी, घोटाले में घोटाले सामने आएंगे, और ये जो जितने भी इनके नेक्सस हैं तभी उजागर हो पाएंगे, क्योंकि अभी तो ये सरकार में है, अभी उजागर हो ही नहीं सकते।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है ओंकार जी, लेकिन ये बात तो आप केवल कह रहे हैं ना, ये तो केवल आप एज्यूम कर रहे हैं ना, लेकिन इसका कोई आधार थोड़ी ना है, इसका तो कोई प्रूफ रखिए इसका।
देखिए आयुष जी, क्या
और मान लिया सत्ता के परिवर्तन के बाद भी अगर आप इसको डेवलप नहीं कर पाए तब क्या कहेंगे?
मैं बता रहा हूँ
माफी मांगेंगे प्रदेश की जनता से जो एलिगेशंस आप
आयुष
आयुष जी, मैं बता रहा हूँ,
लगा रहे हैं?
एक एक प्रदेश में 32 पेपर हो और 28 पेपर लीक हो जाएं, हरियाणा के साथ दूसरे प्रदेश भी तो हैं।
हम्म हम्म
कि हरियाणा एक नवेकला प्रदेश ऊपर से नीचे तबका है जहां सारे ही पेपर लीक हो रहे हैं, और आज से पहले क्यों नहीं हो रहे थे?
हम्म हम्म हम्म
जब से बीजेपी सरकार आई तब से पेपर लीक क्यों हो रहे हैं?
हम्म।
आयुष जी, आपको इसके बारे में मंथन करना पड़ेगा।
नहीं, ठीक है ओंकार जी, मैं देखिए आज हम लोग इसीलिए चर्चा करने बैठे हैं, लेकिन एलिगेशन लगाने से पहले कोई आधार होना चाहिए ना।
हम
लीक तो हो रहा है कहीं ना कहीं से, मैं कहां कह रहा हूं लीकेज भी होगा कहीं, कोई सिक्योरिटी लैक्स भी हो सकता है, लेकिन किसी के ऊपर एलिगेशन लगाने से पहले उसके लिए कोई ठोस आधार होना चाहिए।
आयुष जी, आधार, सबसे बड़ा आधार तो यही है कि सारे ही पेपर लीक हो रहे हैं।
इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, अगर कल आप इसको कहीं साबित नहीं कर पाएंगे तो फिर प्रदेश की जनता को भी आप क्या बताएंगे?
आयुष जी, एक पेपर में, आयुष जी, कोई एक पेपर तो सिक्योरिटी लैप्स के मामले में लीक हो सकता है, क्या इतने सारे पेपर लीक हो सकते हैं? आप सोचिए।
ठीक है, वेद प्रकाश जी भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं एक रिएक्शन लेता हूं।
और एक नागर, एक सुनिए, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आयुष जी, एक मिनट।
ठीक है ओंकार जी, आपकी बात आ गई, आपकी बात आ गई, उसका जवाब सत्यव्रत जी देंगे क्योंकि आपने बहुत एलिगेशन लगाए। वेद प्रकाश जी, क्योंकि अगर अधीक्षक की संलिप्तता हो या उसमें हम लोग देख रहे हो जो पर्यवेक्षक वहां पर लगे उनकी संलिप्तता मिल रही हो, तो फिर तो बड़ा चैलेंजिंग है।
जी।
कैसे भाई इसको रोकेंगे आप लोग सिर्फ कार्रवाई करने से, क्योंकि जो कर रहा है इस तरीके से वो कहीं और सेंटर्स पर भी हो सकता है।
क्या होता है कि जब कोई भी, ये अक्सर ऐसा हुआ कि जब कभी भी आप पढ़ाई नहीं करवाते हैं
जी।
सिस्टम तो रीजन कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या है, हमारे सिस्टम में जब एजुकेशन की सीरियसनेस को लेकर चला जाएंगे तो कोई भी उसके बाद मुझे लगता है कि कोई भी कोशिश नहीं करेगा कि नकल करवाए जाए।
हम्म
अनफॉर्चुनेटली एक मानसिकता बन गई है नकल करवाने की, लेकिन जिस तरह से कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जिस तरह से जेल हो रही हैं, मुझे लगता है कि आने वाले समय में यही एक डेटरेंट का काम करेगा कि कोई भी नकल करवाने से पहले या पेपर आउट करने से पहले 4 बार सोचेगा।
हम्म
पेपर कभी भी लीक नहीं हुआ है, पेपर आउट हुआ है, और वो भी एक बार खुलने के बाद।
हम्म हम्म
तो इस तरह के डेटरेंस हमेशा थे और आने वाले समय में आप उनको कम कर सकते हैं कार्रवाई करके, सिस्टम को और फुल प्रूफ करके, और ये देखकर कि भी क्या क्या रीजंस है इनके लिए हो रहे हैं।
हम्म। लेकिन उस तरह से वेद प्रकाश जी देखिए, ठीक है आप लोगों ने अभी जो कार्रवाई की है वो तो दिख रहा है हम लोगों को, लेकिन वो कम होता हुआ हमको दिखता नहीं ना, क्योंकि हर पेपर में हम लोग देखते हैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी इस तरह की दिखती है, और वो अगर बढ़ रहा है बार बार तो फिर हम लोग ये कैसे माने कि जो प्लान हो रहा है वो फुल प्रूफ है?
नहीं, इसका असर आ रहा है। नहीं, देखिए
कुछ तो ऐसा हो रहा है जो लैक्स हो रहा है, जिस पर अभी या तो आप लोग का फोकस नहीं है, या तो उसके पीछे कोई ऐसा बड़ा नेक्सस हो सकता है जिसको कोई ट्रेस आउट नहीं कर पा रहा है।
जब क्या है कि अगर कोई सिस्टम इस तरह की कार्रवाइयों हम इन डेप्थ में उसके जा रहे हैं तभी ये पकड़े जा रहे हैं।
हम्म
अगर बोर्ड इस तरह की कार्रवाई नहीं करता तो शायद कभी पता भी नहीं लगता।
हम्म
और मेनली इसका टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है इसके अंदर। हमने ये डिसाइड कर दिया आगे के लिए इसके ऊपर हम इतनी कार्रवाई करेंगे कि कोई मोबाइल भी तक नहीं ले जा सके।
और जो भी कुछ होगा विद इन the system होगा। अब देखिए रिड्यूस हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि अभी बढ़ रहे हैं, लेकिन एक मैसेज जा रहा है पूरे एजुकेशन सिस्टम में कि अगर किसी तरह की कोई हमने कोताही बरती, आउट करने की कोशिश की, तो अब सेफ नहीं है हम, we will be behind the bars. ये मैसेज बड़ा क्लियरली जा रहा है जितने भी एजुकेशन एग्जामिनेशन सिस्टम्स हैं, सेंटर्स हैं और एजुकेशन से कनेक्टेड हुए लेक्चरर्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, सबके पास जा रहा है। तो ऐसा नहीं है, समय लगेगा, कार्रवाई हो रही है और इसमें रिडक्शन भी आ रहा है। अब देखा आज का एग्जामिनेशन हमने देखा तो बहुत ज्यादातर पीसफुल था, काफी जगह नंबर ऑफ केसेस भी बहुत कम बने हैं। तो मैसेज is going across. आप सिस्टम को ओवरनाइट में ठीक नहीं कर सकते। यस, प्रयासों से इसके अंदर बहुत कमी आ रही है और आने वाले समय में विद्यालय शिक्षा बोर्ड है, इस पर पूरी तरह लोग रोक लगाने में कामयाब भी होगा, ऐसा हमारा विश्वास है।
सत्यव्रत शास्त्री जी, अब आप जवाब दीजिए।
देखिए आयुष जी, मेरे दो सहयोगी, उनका पैरेलल साथी महिमा सिंह जी और ओमकार सिंह जी, जिस प्रकार की टिप्पणी और भाषा बोल रहे हैं, मुझे लगता है कि जब दिमाग काम नहीं करता तो इस प्रकार की टिप्पणियां आती हैं। इनके ये अभी जैसे वेद प्रकाश जी ने कहा, इस बात को मैं इनसे पहले रिपीट कर रहा था कि इसलिए काम हो रही है, दिखाई दे रहे हैं।
दिमाग तो सिर्फ बीजेपी वालों को काम कर रहा बस।
आप सुनिए ओमकार जी, सुनिए ओमकार जी, सुनिए आप,
शास्त्री जी, हमारा दिमाग काम नहीं कर रहा, इलाज ही करवा दीजिए।
मैं आपकी इज्जत करता हूं, आप बड़ी उम्र के आदमी हैं,
आपकी सरकार है, इलाज करवा
अरे ठीक
आपके अपने नंबर पर बोलना,
दीजिए।
है ओंकार जी, ओंकार जी सुनिए, देखिए भाई इस तरीके से कोई फायदा नहीं होता
आप अपने नंबर पर बोलना, आप मैं
अरे भाई साहब आयुष
ना ओंकार जी।
फिर बोलने नहीं दूंगा, ये
देखिए फिर समय की खराबी
जी
आप समझ लो।
शुरू हो गई,
क्या बात कर रहे हैं,
नहीं, मैं
समय की खराबी शुरू हो गई
कह रहे दिमाग काम नहीं
बोलने नहीं दूंगा, आप
ओंकार जी, देखिए समय
कर रहा।
अपनी बात को समझ लो।
की खराबी शुरू हो गई।
मैं आधे
अरे आयुष जी कह रहे दिमाग काम
अभी सब लोग अपनी अपनी
घंटे तक नॉन स्टॉप
नहीं कर रहा।
बात रख रहे हैं।
अरे
बोल सकता हूं,
ओंकार
दिमाग तो इनका खुद का सटक गया है।
मैं आधे घंटे नॉन स्टॉप बोल सकता हूं ओमकार जी, समझ लो आप बात।
जी भाई देखिए सुनिए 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 सुनिए, देखिए समय की खराबी करने का कोई फायदा नहीं है, ये केवल समय खराब कर रहे हैं आप लोग।
अरे कैसे बता रहे हो दिमाग काम नहीं कर रहा? कोई मेडिकल चेकअप कराओगे हमारा?
इतना महत्वपूर्ण विषय है, कम से कम कोई ऐसी कॉन्क्रीट बात
कैसे बात कर रहे हो आप? अरे कैसे बात
आप लोग,
यहां पर हो जाए
कर रहे हो आप?
अरे
कह रहे हो कि दिमाग
जिससे कुछ हम लोग निष्कर्ष की तरफ
आप लोग ये
काम नहीं कर रहा, कोई
पहुंचे।
कह रहे हो कि
मेडिकल चेकअप
देखिए ओंकार
मंत्री और
कराओगे
जी, टीका
संतरी
हमारा?
टिप्पणी, एक दूसरे को
एक बीजेपी
अच्छे से
टोकना, बीच में बोलना, इससे
वालों का दिमाग
आप उसको बैठे सुन
कुछ हासिल नहीं होगा।
चलता है, बाकी
रहे हैं और
ओंकार जी देखिए समय खराब हो रहा है।
किसी का नहीं चलता।
तुम्हें अपनी एक बात के ऊपर झटका लग गया तुम्हें।
अरे झटका तो तुम्हें लगेगा मेरे भाई, आप सिर्फ तुम्हारा ही दिमाग चलता है, किसी का और का नहीं चलता।
इनको बंद करो। आयुष जी, आयुष जी, अरे आप चुप तो रहो, अरे आप चुप तो रहो।
ओंकार जी सुन लीजिए भाई, सुनिए आप, सुनिए। हाँ सत्यव्रत जी बात रखिए अपनी।
आयुष जी, जिस शांत चित्त से मैंने मेरे मंत्री, संतरी और सरकार के ऊपर जिस प्रकार का लांछन लगाने के बाद में चुप रहा, ये एक वाक्य पर तड़फड़ा गए। मैं ये कह रहा हूं कि ये जो इलाज हो रहा है, जो रोज के पकड़े जा रहे हैं, आप समझिए कि उस समय क्यों नहीं होता। कांग्रेस के समय नकल नहीं होती थी क्या? इनेलो के समय नकल नहीं होती थी क्या? नकल के केस नहीं बनते थे।
इलाज तो तुम्हारा करेगी जनता, चिंता ना करो।
वहां कार्रवाई नहीं होती थी। यहाँ नकल होती है तो कार्रवाई होती है, और कार्रवाई होती है तो आगे गति बढ़ती है। इसलिए आप इस बात को समझ के चलें कि मैं तीन व्यक्तियों को व्यक्तिगत रूप से बहुत गंभीरता से जानता हूं, चाहे डॉक्टर जगबीर सिंह जी हो, पीके शर्मा हो और चाहे वेद प्रकाश जी हो। इनके अपने कार्यकाल को मैंने देखा है, इनके इंस्टीट्यूट्स को देखा है, इनके काम करने के तरीके को देखा है। इनके जब काम करने का तरीका था तो नकल के विरोधी ये लोग माने जाते थे। ऐसे अधिकारियों के, ऐसे अफसरों के लगते रहते हम ये कहें कि उनकी संलिप्तता है। और ओमकार सिंह जी, इस बड़ी उम्र के लिए आपको शर्म आनी चाहिए जब आप ये कहते हो कि सरकार की सह से नकल हो रही है।
अरे शर्म तो आपको आनी चाहिए, इनके शासन काल में 28 पेपर लीक हो गए,
मैं पूछना चाहता हूं आपसे, सरकार की नकल सह से हो तो जेल जाएंगे क्या? और जो जाने वाले थे वो सरकार के व्यक्ति होते तो जेल जाते क्या?
28 पेपर लीक हो गए, 28।
तुम्हारे मैं खुद भोगी हूं, मैं खुद जानता हूं, तुम्हारी सरकारों के समय मैं अध्यापक रहा हूं, मैं तुम्हारी सरकारों के समय अध्यापक रहा हूं, मैंने खुद एक एक चीज देखी है।
उस सरकार में बीजेपी भी भागीदार थी,
किसको बता रहे हो तुम ये बातें? किसके बारे में कह रहे हो तुम ये चीज?
उस सरकार में बीजेपी भी भागीदार थी।
तो मैं किसके बारे में कह रहे हो तुम? तुम अपनी सरकारों के समय होती थी उसको शायद तुम भूल गए हो, क्योंकि बहुत साल हो गए। तो बड़बड़ाहट आ रही है कि तुम्हारे मंत्री और संतरी जिस प्रकार का भ्रष्टाचार, और आप जिस पार्टी के नेता हो, जिसके प्रवक्ता बैठे हो, अरे शर्म आनी चाहिए प्रवक्ता के रूप में जो आदमी अनाचार और व्यभिचार की बात करता हो, वो भ्रष्टाचार न करने की बात करता हो, जिसका सारा तंत्र जेल के अंदर बैठा हो और वर्षों वर्षों की जेल खाकर आया हो, वो आप उपदेश देने की बात कर रहे हैं।
आपका गठबंधन किससे है शास्त्री जी? गठबंधन किससे है आपका?
और वही मैं महिमा सिंह जी की इज्जत के साथ बात करता हुआ कि आपने जिस प्रकार की बातें की, हरियाणा विद्यालय बोर्ड के एक भी पेपर आउट की बात बताइए आप।
गठबंधन किससे है? अरे शर्म आनी चाहिए तुम्हारे को, तुम्हारी कथनी और करनी में अंतर है। आपका गठबंधन किससे है ये बताइए।
आज हम बात कर रहे हैं हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की नकल की बात कर रहे हैं, आप लेकर बात कर रहे हो कभी नकल के नाम से, कभी आपका पड़ोसी के अंदर स्टेट है राजस्थान, उसके अंदर कम पेपर आउट हुए और एक पेपर आउट होने के बाद लाख कोशिश करने के बाद वो पेपर रद्द नहीं हुआ।
ये मेरे को भी पता है। अपना दिमाग सेंटर में रखिए, खोपड़ी के अंदर रखिए।
या पेपर आउट होता है तो गिरफ्तारियां भी होती है, पेपर रद्द भी होता है, और वो ऐसे अयोग्य आप जैसे लोग उसके नौकरी प्राप्त नहीं कर सकते।
पानी पी लीजिए, पानी पानी पी लो।
आपकी सरकार है महिमा सिंह जी का अंदर, और पेपर आउट हुआ, रो रो के झटके मार लिए, पेपर रद्द नहीं किया, वो कांग्रेस की सरकार है। यहाँ 32 नहीं 35 भी यदि पेपर आउट हुए होंगे तो वो पेपर रद्द इसलिए हुए होंगे कि अयोग्य व्यक्ति आगे ना बढ़े। आज यदि हरियाणा शिक्षा विद्यालय शिक्षा बोर्ड यदि नकल के ऊपर अपनी कार्रवाई कर रहा है तो कहीं तिल मिलाओ नहीं, कल न तुम ये ना कहने लग जाओ कि गलत लोगों को पकड़ रहे हैं। इसलिए आप इस बात को लेकर चलो कि ये सामाजिक बीमारी भी है, उन लोगों के मानसिक रूप से बीमार है जो लोग इस काम के अंदर लगे हुए हैं, और विशेषकर वो लोग जो सिस्टम के अंदर बैठे हैं, वो किसी के रिश्तेदार नहीं, और रिश्तेदार होते तो वो पुलिस की कार्रवाई में अंदर नहीं जाते।
ये बीमारी आप ही की पैदा की हुई है, आपकी पैदा की हुई है बीमारी है।
इसलिए ओमकार सिंह जी, आप अपनी बात करते हुए, वो हमारी पार्टी के थे तो जेल के अंदर है, और आपकी पार्टी के अंदर यदि कोई ऐसा कार्य हुआ हो तो उदाहरण पेश करिए। यदि ये नकल करवाने वाले भाजपा के थे तो भाजपा ने उनको जेल की सलाखों के पीछे भेजा है, उनको एक एक व्यक्ति को चुन के ढूंढा है ताकि अनैतिक काम में जो भी लगेगा।
इसको भी उपलब्धि मान रहे हो, पहले गलत काम करवाते हो फिर पकड़ के उपलब्धि मानते हो, शर्म आनी चाहिए तुम्हारे को।
लेकिन आप दोनों पार्टी के लोग तो अनैतिकता के पोषक हो, तुम तो अनैतिकता को पैदा करने वाले हो, पैदा करके उनको पालन करने वाले हो और पालन करके उनको बढ़ाने वाले लोग हो। जो आप लोगों के शासन काल के अंदर बिगड़ी मानसिकता के कारण से ये लोग आज हरियाणा की हालत।
हमारे शासनकाल में बीजेपी की क्या भूमिका थी ये बताइए।
लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि कोरोना के काल में जिस प्रकार से पढ़ाई बाधित हुई, अध्यापक और पेरेंट्स को जिस प्रकार का लोभ लालच है उनको ये छोड़ना पड़ेगा और उस लालच को छोड़कर ही हम अपने बच्चों का भविष्य बना सकते हैं।
आयुष जी ये बोलते जा रहे हैं, हमारे को भी मौका दीजिए। जब हमारा शासन था तब बीजेपी कहाँ घुसी हुई थी ये
और इसलिए
ओंकार जी आपने बराबर बोला
बताइए।
हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की जो प्रयास है उसकी मैं सराहना करता हूं, मैं उनके बधाई और शुभकामनाएं देता हूं।
ना, आप तो बराबर बोल रहे हैं। महिमा जी जवाब दीजिए।
इनको दोनों बोलने के लिए एक वाक्य ये बोलेंगे, एक मैं बोलूंगा, उसका जवाब दूंगा।
ठीक है, मैं महिमा जी से जवाब, महिमा जी
ओमकार सिंह जी, आप अपनी मर्यादा को देख के बात करो, अपने समय घटित घटनाओं को याद करके दो।
ठीक है, महिमा जी आप सुन पा रही हैं? महिमा जी आपको आवाज आ रही है? चलिए महिमा जी तक शायद मेरी आवाज नहीं पहुंच रही। ओंकार जी चलिए जवाब दीजिए आप।
आयुष जी बहुत अफसोस की बात है कि ये पेपर लीक होता है या नकल होती है और दोषी को पकड़ते हैं, उसको भी उपलब्धि मानने लगे हैं। अरे भाई आपका सिस्टम ऐसा क्यों है जिसमें पेपर लीक हो रहे हैं? आप बार बार इनेलो के शासनकाल की बात करते हैं, उस वक्त बीजेपी किसकी गोद में बैठी थी? आज आपका गठबंधन किस पार्टी के साथ है ये बताइए।
अरे यार, तुम्हें समझ ही नहीं है ओमकार सिंह जी, आपको समझ नहीं है कैसी किस प्रकार की हर विषय को लेकर आप डिबेट पर बैठ जाते हो।
आपका सिस्टम फेल है, आपकी सरकार फेल है, आप हर एक मामले में फेल हो।
न तो आपको विषय की जानकारी, न आपको प्रक्रिया की जानकारी, न आपको डिबेट करने का तरीका पता, हर किसी में ऐसी बातें करके बैठते हो।
पेपर लीक हो रहे हैं तो क्या हो रहे हैं? 25 करोड़ रुपए एक वर्ष की अगर सिक्योरिटी लग रही है तो पेपर लीक कैसे हो रहा है? आप मानते हो कि पेपर लीक होने के बाद आपने कोई कार्रवाई कर दी तो ये आपकी उपलब्धि है?
क्या बात, क्या 25 करोड़ के किस चीज का है 25 करोड़ रुपया, क्या बात करते हो? ये आयुष जी किस किस विषय को लेकर बोल रहे हो?
अरे शर्म करनी चाहिए आपको, डूब के मर जाना चाहिए आपको।
आप बोलने के लिए टोको इनको।
क्या बातें करते हो आप?
आगे 25 करोड़ को लेने वाले नकल कर रहे हैं या सुप्रिटेंडेंट नकल करवा रहा है या कौन नकल करवा रहा है?
पहले तो गलत काम आपके शासनकाल में हो रहे, उसके लिए आपको शर्म तो आती नहीं। फिर अगर किसी को गिरफ्तार करते हो तो इसको कहते हो ये हमारी उपलब्धि है।
क्या यार,
ये अजीब सरकार होगी, जनता भी देख रही है, गलत काम भी करवा रहे, सरकार में गलत काम भी हो रहे।
तो ओंकार जी जो लोग इसमें संलिप्त हैं क्या करें?
तुम्हें समझ नहीं आती, अजीब सरकार नहीं है तुम्हें।
ओंकार जी जो लोग संलिप्त हैं उनके लिए क्या किया जाए? उनको ना गिरफ्तार किया जाए,
देखिए देखिए सरकार किसकी आयुष जी?
छूट
उनको छोड़ दिया जाए?
सरकार इनकी है, सरकार इनकी है, करें
भाई सरकार होती
जैसे
क्यों
इसीलिए कि कोई गलत करेगा तो कार्रवाई की जाएगी।
इनके समय में छूट होती थी ऐसे छोड़ दो।
ऐसा है कार?
ऐसे तो कहेंगे कि भाई आपने पुलिस भी अपनी कार्रवाई करना बंद कर दी, अपराधियों को क्यों गिरफ्तार कर रही, वो उपलब्धि है क्या सरकार की?
आयुष जी जब 25-25 करोड़ रुपए एक वर्ष के सिक्योरिटी कवर लगते हैं तो ऐसा नेक्सस पैदा ही क्यों होता है?
ऐसा तो कोई शासन हो ही नहीं सकता जहां पे कुछ गलत ना हो। वो गलत हो रहा है उसको रोकने के लिए सरकार क्या कर रही है, इस पर सवाल हो सकता है, लेकिन उसको उपलब्धि के तौर पर तो बताएंगे ना भाई, उन्होंने कार्रवाई तो की ना, कार्रवाई की है तो बताएंगे ही।
आयुष जी पूरा नेक्सस है। आयुष जी ये गठजोड़ है, गठजोड़। सिर्फ कार्रवाई से बात नहीं बनेगा, ये गठजोड़ तोड़ना पड़ेगा इनको। ये नेक्सस है पूरे का पूरा, पूरा रैकेट है। जब तक रैकेट की पूरे की कार्रवाई नहीं होगी तब तक बात नहीं बनेगी।
ये गठजोड़ तो जनता तोड़ेगी। <laughs> ओमकार जी, ये गठजोड़ तो जनता तोड़ेगी।
अरे जनता तो तुम्हारा तोड़ेगी अब रैकेट, आ गया टाइम तुम्हारा रैकेट तोड़ने का, चिंता ना कीजिए।
और जिस जनता ने तोड़ के आपको घर बैठा रखा है, वो उसने गठबंधन को तोड़ दिया है।
आप गलत काम भी करवाते हो, उसके बाद अपना बहुत ढिंडोरा भी पीट तो हमने ये कर दिया वो कर दिया, कार्रवाई तो कुछ करते नहीं।
चिंता मत करो, ये गठजोड़ दोबारा बनेगा नहीं। आप लोगों का जिस प्रकार से अपराधी प्रवृत्ति के, गलत प्रवृत्ति के लोगों के साथ संबंध थे, वो पब्लिक ने तोड़ दिया, उसकी चिंता मत करो।
अरे 32 में से 28 पेपर लीक हो गया आपके, 10वीं कक्षा का पेपर Hindi का लीक हो गया। बड़े शर्म की बात है, बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ कर रहे हो आप, बच्चों के
अब जो अपराधी है वो बचेगा नहीं।
चलिए महिमा जी में मेरे साथ जुड़ गई, मैं एक रिएक्शन लेता हूं।
भविष्य से खिलवाड़ कर रहे हो आप।
महिमा जी, महिमा जी, महिमा जी जवाब दीजिए।
इनको तो न समझ।
आयुष जी, एक बड़े सरल से प्रश्न का उत्तर आप भाजपा सटीक उत्तर लीजिए, और बस फिलहाल मैं वही प्रश्न ही पूछना चाहती हूँ कि 25 करोड़ के गोपनीयता के बजट के बावजूद कैमरों की निगरानी से सेक्रेटेरिएट से पेपर लीक कैसे होते हैं?
जी।
नकल की बात पे अभी जितनी बड़ी बड़ी बातें वो कर रहे हैं और दूसरों पर आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं, बस इस सवाल का जवाब।
शास्त्री जी जवाब दीजिए।
देखिए आयुष जी, विषय आज जो आपने तय किया था कि विद्यालय शिक्षा बोर्ड की परीक्षाओं में नकल और उसके उपाय या उसकी योजनाएं, ये तो था आज का विषय। महिमा सिंह जी के पास बोर्ड की कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह उठाने का कोई इनके पास किसी प्रकार की भी कोई आक्षेप नहीं है। न ये कह सकते कि नहीं हो रहा, न ये कह सकते कि जो कर रहे हैं वो पर्याप्त नहीं है, ये नहीं कह सकते कि जो हो रहा है वो हो नहीं सकता या कभी हुआ नहीं, जो आज ही हो रहा है। ये इसलिए विषय को भटका कर दूसरी जगह लेके जा रहे हैं। यदि हम कहते हैं कि 25 करोड़ नहीं 100 करोड़ के बाद भी यदि चोरी होती है तो चोरी को पकड़ना उपलब्धि होगी या उसको छोड़ना उपलब्धि होगी? भैया आपके यहाँ तो चोरी का काम ही नहीं था, क्योंकि सीधा आप अपॉइंटमेंट देते थे, सीधी आपकी सेटिंग होती थी और यह विधानसभा में प्रूव हो गया। विधानसभा में वो चीजें चर्चा के दौरान आ गई कि आपके समय में क्या क्या हुआ।
चलिए सत्यव्रत जी, मुझे लग रहा महिमा जी का कुछ और सवाल है। ठीक है सत्यव्रत जी।
हमारे डॉक्टर अभय सिंह जी ने वो दो आंसर पत्र दिखाए आपके समय के, वो उसको याद करो आप पहले कि वो 25 करोड़ के बाद भी कैसे निकल गई थी बात, आपको उस समय का याद नहीं?
ठीक है महिमा जी, हाँ ठीक है महिमा जी, महिमा जी।
तो मेरी उस बात का आपका ये उत्तर है। लेकिन आज जो कार्य प्रणाली बोर्ड की है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह उठाइए, उस पर चर्चा कीजिए, उसके ऊपर दोबारा से समय आएगा, कोई अंतिम नहीं है।
ठीक है, ठीक है, चलिए हाँ महिमा जी, महिमा जी,
आज महिमा सिंह जी से मैं आग्रह करूंगा कि बोर्ड की कार्य प्रणाली पर प्रश्न चिन्ह करिए और उसका उत्तर पूछिए।
महिमा जी।
आयुष जी, ये भाजपा के प्रवक्ताओं को कोई गलतफहमी है कि इनके पास कोई अथॉरिटी है दूसरों को प्रशस्ति पत्र देने की या हिदायत देने की कि हम क्या बोले और क्या ना बोले। इनकी गलतफहमी वंस एंड फॉर ऑल मैं दूर कर देना चाहती हूँ कि हम अपनी प्रबुद्धता के साथ यहाँ आते हैं और वो बोले हमें बोलना है।
छूट है आपकी, हाँ, और इसीलिए आपका हाल ये हो गया।
बीच में ना हस्तक्षेप ना करें, शिक्षाविदों को शोभा नहीं देता, शिक्षाविदों को शोभा नहीं देता। ऐसे शिक्षाविद जो हस्तक्षेप करते हैं, शर्म उन्हें आनी चाहिए।
आयुष जी, मैं ये कहना चाहती हूँ, मैंने सरल सा प्रश्न पूछा था, उसका सरल सा सटीक उत्तर भाजपा के प्रवक्ता नहीं दे पाए, उससे उनकी आज की परिस्थिति स्पष्ट होती है। दूसरी बात उन्होंने बहुत स्पष्ट तरीके से ये कही, क्या ये पहले नहीं होता था? भाजपा हमेशा इस बात में जगह ढूंढती है, इस बात में आसरा ढूंढती है कि पहले होता था, इससे क्या भाजपा ये कहना चाहती है पहले होता था इसलिए आज हो गया तो कौन सी गलत बात है। तो मैं इसी बात के साथ फिलहाल अपनी बात को विराम देती हूँ कि भाजपा के प्रवक्ता ने अपनी जो इनकॉम्पिटेंसी का प्रमाण दिया है इतने सरल से प्रश्न का उत्तर न दे करके, वो हमारे दर्शकों ने देख लिया है, उतना काफी है, मेरा पर्पस सॉल्व हो गया।
चलिए ठीक है वेद प्रकाश जी, लेकिन अभी आगे आप लोगों के सामने क्या चैलेंजेस हैं, चूंकि अब कोशिश हो रही है, उसके बाद भी आपने देखा इस डिस्कशन में भी बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन इसको किस तरह से और फुल प्रूफ बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ तो नेक्सस की भी बात, एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस भी, तमाम बातें हो रही हैं, फुल प्रूफ इसको कैसे बनाया जा सकता है और उसके लिए क्या प्रयासरत हैं आप लोग?
जी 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 आयुष जी, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि मेरा अपना 26 सालों का अनुभव है और मैं सेंटर सुपरिटेंडेंट भी रहा हूँ।
हम्म हम्म
शायद सीबीएसई का हरियाणा के अंदर सबसे बड़ा एग्जामिनेशन सेंटर का मैं सुपरिटेंडेंट रहा हूँ, जहाँ पर 1800 बच्चे एलोकेट हुए गए थे और 925 बच्चे एट ए टाइम एग्जामिनेशन दे रहे थे।
हम्म
कोई एक पुलिस वाला सेंटर के बाहर नहीं था, कोई ऑब्जर्वर नहीं सीबीएसई का, कोई फ्लाइंग नहीं, लेकिन उसके बावजूद किसी एक बच्चे ने भी गर्दन क्या मोड़ ली हो।
हम्म हम्म हम्म
और ऐसा ही अनुभव डॉक्टर जगबीर सिंह जी का भी है। जब हम सेंटर में जाते हैं तो ईश्वर की कृपा है कि जब हम देखते हैं तो हमें झट पता भी लग जाता है कि हो क्या रहा है।
हम्म
मुझे नूह के अंदर एसडीएम साहिबान ने पूछा, सर आपका शक कैसे गया सेंटर सुपरिटेंडेंट के ऊपर?
हम्म
तो क्या है कि इस गहराई तक, जड़ तक हम पहुंच पा रहे हैं तभी इतने केसेस पकड़े जा रहे हैं, वरना उससे पहले इस तरह की कार्रवाइयां नहीं हो रही थी। और मैं सुनिश्चित तौर पर कह सकता हूं, जिस तरह से हम केसेस पकड़ रहे हैं, कार्रवाई कर रहे हैं और सिस्टम को फुल प्रूफ बनाने में लगे हुए हैं, आने वाले समय में कोई एक भी नकलची बच नहीं पाएगा और सिस्टम एकदम नकल रहित रह जाएगा।
हम्म।
ये हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड का प्रयास है और हम इसे करके दिखाएंगे।
लेकिन वेद प्रकाश जी, जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अभी हो रहा है और हाईटेक जो तरीके लगातार हम लोग देख रहे हैं ईजाद हो जाते हैं, अभी तो जैसे आप लोगों ने मोबाइल के जरिए ढूंढा है, कल हो सकता है कुछ और नई तरीके की टेक्नोलॉजी, ये हाईटेक तरीकों को कैसे आप लोग काउंटर करेंगे? क्योंकि इस समय तो टेक्नोलॉजी का जमाना है और जितना दिमाग इस टेक्नोलॉजी का नकल में लगाते हैं, अगर उतना थोड़ा पढ़ने में लगा लें तो शायद इसकी आवश्यकता ना पड़े, लेकिन दुर्भाग्य है, अब उसको आप लोग काउंटर कैसे करेंगे?
जी जी, इसके लिए हमें दोहरे प्रयास करेंगे। क्या है कि एक मंथन भी होना बहुत जरूरी है। जब तक हम शिक्षा के प्रति एक मानसिकता नहीं बदलेंगे ना लोगों की कि भी नकल नहीं करनी है, तो सबसे पहले शिक्षकों की मानसिकता बदलनी होगी, पेरेंट्स की, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे महिमा सिंह जी भी कह रही थी कि भी सभी स्टेक होल्डर्स को लेके पॉलिसी बननी चाहिए। मैं समझता हूं कि सही कह रही थी। और ऐसे ही हम सबको मिलकर एक पॉलिसी बनाएंगे कि किस तरह से हम इस पर रोक लगा सकते हैं। और ये डाल डाल और पात पात चलने का तो खेल चलता रहता है, लेकिन अगर हमें इसके ऊपर अगर रोक लगानी तो हमें एक स्टेप एडवांस चलना पड़ेगा। ये जितने भी नकल करने वाले नए नए तरीके जो ईजाद करते हैं उनके खिलाफ, और हम कर पाएंगे इसको।
हम्म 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 हम्म
ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं होगा। और बहुत सारे सिस्टम्स हैं हर जगह, ऐसा नहीं सीबीएसई में भी पिछले बार बहुत नकल हुई, लेकिन उन्होंने भी नया सिस्टम अपना ईजाद किया और उस पर रोक लगाई।
जी। हम्म
ऐसे ही हमने भी इसके प्रयास किए हैं और इससे से लोग पकड़े जा रहे हैं। पर ऐसा नहीं है कि ये लोग ज़्यादा लंबा चल पाएंगे, कार्रवाई हो रही है और आने वाले समय में हरियाणा 100% नकल मुक्त प्रदेश होगा।
हम्म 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 ओंकार जी, आप एलिगेशंस के अलावा कुछ आपको लग रहा है कि कॉन्क्रीट कुछ करना चाहिए जो आपको लग रहा है कि भाई लैक्स है, वो भी बता दीजिए, क्योंकि आरोप प्रत्यारोप तो चलता रहेगा।
जी।
आयुष जी, मैं बताना चाहूंगा, इच्छा शक्ति होनी चाहिए, काम सब होते हैं। हमारे देश में यूपीएससी एक ऐसी संस्था है जो देश में आईएएस और आईपीएस के एग्जाम लेती है।
हम्म
आपने कभी सुना यूपीएससी का पेपर लीक हुआ? सुना कभी आयुष जी? बताइए
हम्म
आयुष जी, मैं आपसे पूछ रहा हूं, कभी सुना आपने यूपीएससी का पेपर लीक हुआ?
जी जी जी। हम्म हम्म नहीं।
कभी सुना? नहीं सुना। इनकी इच्छा शक्ति नहीं है। ये जनता को प्रयोगशाला बना के रख दिया इन्होंने। इनको उन बच्चों का भविष्य नजर नहीं आता जो मेहनत करके पेपर दे के आते हो और बाद में पता लगता पेपर लीक हो गया और कैंसिल हो गया।
और यूपीएससी इनेलो के नीचे आती है।
हंसिए मत, हंसिए मत, इस पे कार्रवाई कीजिए। सरकार आपकी, आपके पास कोई भी बात होती है आप कहते हो पहले भी पेपर लीक होता था, पहले भी ये बात होते।
मैं तो ओंकार जी कार्रवाई करते हुए तो आपको समझ नहीं आता, और यूपीएससी की आप बड़ाई कर रहे हो।
अगर पहले भी होता था तो आपकी बूथियां देख के नहीं। सुनिए सुनिए, अगर ऐसा सुनिए सुनिए सुनिए, मैं उसकी सिक्योरिटी की बात कर रहा हूं।
मैं तो आपकी
आप कैसे शिक्षाविद हैं? आपकी खोपड़ी में दिमाग है ही नहीं है, कैसे शिक्षाविद है आप? मैं तो उसकी सिक्योरिटी की बात कर रहा हूं। अगर उसका पेपर लीक नहीं होता तो कोई ना कोई प्लानिंग तो होगी। आप ऐसी प्लानिंग क्यों नहीं बनाते? जब भी कोई बात होती है आप कहते हो ये कांग्रेस के टाइम में भी होता था।
अरे प्रभु, आज ओंकार जी मेरे बंधु, आज विषय विद्यालय विद्यालय करते करते जब उस पर आएगी तो कहीं और जाओगे।
अरे सुनिए सुनिए, अगर कांग्रेस के टाइम में ही होता था, अगर कांग्रेस एक अच्छी सरकार साबित होती तो आप कहीं ना कहीं रेड़ी लगा रखी होती। सुनिए, ऐसा अगर कांग्रेस की सरकार अच्छी होती, आपके मंत्री संतरी आज के ही रेड़ी लगा के बैठे होते। उसमें कुछ कमियां थी जिसकी वजह से जनता ने आपको ये सौंपा।
तो ये इनेलो का भी नाम ले दो ना कि इनेलो की अच्छी होती तो कांग्रेस की नहीं आती,
ऐसा है, सुनिए सुनिए, मैंने आपको
चलिए ठीक है, आप लोग किसी आरोप
कांग्रेस की
उदाहरण दिया,
प्रत्यारोप के
अच्छी होती तो भाजपा
मैंने आपको
बीच में चर्चा मुझे अब
नहीं आती।
उदाहरण दिया।
यहीं समाप्त करनी पड़ेगी, मेरे पास समय नहीं। आप सभी लोगों का बहुत शुक्रिया अपना समय निकालने के लिए, इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए। हालांकि नकल को रोकने के प्रयास लगातार हो रहे हैं, लेकिन इसमें पूर्ण सफलता कब मिलेगी ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। आज Badi Bahas में मेरे साथ फिलहाल इतना ही।